Hello everyone and welcome to Saini Academy. इस वीडियो में हम करेंगे Class-9 Economics Chapter-1 Part 3। अब तक की वीडियोस में हमने समझा है कि पालमपुर विलेज क्या है, उसमें क्या-क्या एक्टिविटीज होती हैं, और उससे सेकंड वीडियो में हमने समझा था कि प्रोडक्शन की क्या-क्या टेक्निक्स हैं और हम एक ही लैंड पे अलग-अलग तरीके के क्रॉप ग्रो करते हैं। थर्ड पार्ट में हमें बताना है विल द लैंड सस्टेन। अगर हम एक ही लैंड पे एक ईयर में अलग-अलग तरीके के क्रॉप्स ग्रोन करेंगे, अलग-अलग, मैंने पहले यहाँ राइस ग्रो कर लिए, उसके बाद वीट ग्रो कर लिए, उसके बाद ज्वार ग्रो कर लिया, बाजरा ग्रो कर लिया, तो क्या ये लैंड आखिर में बचेगा? क्या ये लैंड सही रहेगा? हमें इस, हम इसमें यही पढ़ेंगे। तो फर्स्ट है हमारा scientific reports indicate that modern farming methods have overuse the natural resources. अब मॉडर्न फार्मिंग क्या है? मॉडर्न फार्मिंग आपको सेकंड वीडियो में समझाया था, H Y V seeds, H Y V seeds, high yielding variety seeds हम यूज करते हैं जिससे हमारी जो खेती है, फार्मिंग है, बहुत अच्छी होती है। तो साइंटिफिक रिपोर्ट ये बोलती है कि अगर हम मॉडर्न टेक्निक यूज करते हैं, H Y V seed use करते हैं जो ग्रीन रिवॉल्यूशन लेकर आई थी, उससे हमारी जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनका ओवर यूज होता है। ओवर यूज का मतलब होता है जितना जरूरत है उससे ज्यादा यूज होता है और वो खराब हो जाती है। लॉस ऑफ सॉइल फर्टिलिटी, जिससे क्या होती है, हो जाती है हमारी जमीन की फर्टिलिटी खराब हो जाती है, वो जमीन अच्छी क्रॉप, अच्छी खेती नहीं कर पाती है। रिड्यूस वाटर टेबल, अब ये वाटर टेबल क्या है? जो हमारा अर्थ है, अर्थ के नीचे हमारा एक लेवल होता है वाटर का, उनकी लेयर होती है, ऐसे लेयर्स होती है हमारी अर्थ की। तो वाटर टेबल मान लो हमारा वाटर यहाँ पे अवेलेबल है, ये हमारी लैंड है और हमारा इस लेवल पे वाटर, ये सारा हमारा वाटर अवेलेबल है। अब इस वाटर को अगर हम रेगुलरली यूज करेंगे तो ये वाटर टेबल क्या हो जाती है, डिक्लाइन हो जाती है, नीचे चली जाती है। सो लैंड के अगर हम ओवर यूज करेंगे जिससे हमारी वाटर टेबल भी क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, कम हो जाएगी। सो विल लैंड सस्टेन में हम यही पढ़ेंगे, हम यही, हमने यही समझा है कि अगर हम किसी भी लैंड को ज्यादा यूज करते हैं, ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो उसकी फर्टिलिटी भी कम होती है, उसकी वाटर टेबल भी कम होती है और हमारी जो लैंड है वो खराब भी हो जाती है। अब हम पढ़ेंगे कि कैसे जो लैंड है, जमीन है, वो डिस्ट्रीब्यूट की जाती है फार्मर्स के बीच में। How land is distributed between the farmers of Palampur. Palampur के, पालमपुर गांव में कैसे फार्मर्स के बीच में जमीन बांटी जाती है। 450 फैमिलीज इन पालमपुर। पालमपुर में 450 फैमिलीज रहती हैं। 150 फैमिलीज आर लैंडलेस। 150 फैमिलीज हमारे पास ऐसी है जो लैंडलेस है, जिनके पास कोई भी जमीन नहीं है। उसमें से अब 450 में से 150 फैमिलीज के पास तो कुछ भी नहीं है। अब बाकी बची हुई फैमिलीज में से 240 families cultivate small plots जो 250 फैमिलीज़ है वो छोटे प्लॉट पे काम करती है जो टू हेक्टेयर तक का होता है। 60 फैमिलीज़ कल्टीवेट लार्ज प्लॉट्स जो 60 फैमिलीज़ होती है वो बड़े प्लॉट पे काम करती है, खेती करती है मोर देन टू हेक्टेयर जो टू हेक्टेयर से ज़्यादा के होते हैं। लार्ज फार्मर्स अब बाकी जो हमारे पास बहुत कम फार्मर्स बचे हैं जो लार्ज फार्मर्स होते थे। उनके पास लैंड होता था ओवर टेन हेक्टेयर और मोर या तो दस हेक्टेयर का होता था या उससे ज़्यादा का लैंड होता था। तो, तो इस तरीके से हमारे जो फार्मर्स थे पालमपुर के उनमें जो विलेजेस थे लैंड्स थे वो डिस्ट्रीब्यूट थे। अब हम पढ़ेंगे who will provide the labour कि जो लेबर है काम करने के लिए जो लोग है वो हम, हमें कौन प्रोवाइड करता है। Small farmers cultivate their own field जो छोटे फार्मर्स थे छोटे किसान थे वो अपनी फ़ील्ड पे खुद ही काम कर लेते थे क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं होते थे कि वो किसी को पैसे देकर काम करवाए। सेकंड है medium and large farmers hired labour medium और लार्ज फार्मर्स जो थे बड़े फार्मर्स जो थे वो लेबर को हायर करते थे। ठीक है? हायर मतलब लोगों को काम पे रखते थे। अब वो हायर लेबर लैंडलेस भी हो सकती है या स्मॉल फार्मर्स भी हो सकते हैं। ये काम के लिए पैसे देते थे। Wages can be in cash जो वेजेस है, जो पैसे दिए जाते थे salary can be in cash या तो वो पैसों में दी जाती थी या किसी भी रूप में दी जाती थी। जैसे उनको कुछ अनाज दे दिया जाता था या एक वक्त का या दो वक्त का खाना दे दिया जाता था काम के बदले। Wages vary from region to region crop to crop जो वेजेस हैं, वो एरिया टू एरिया डिपेंड होते थे और क्रॉप टू क्रॉप कि इस क्रॉप पे इतने वेजेस मिलेंगे। मान लो हमने वीट ग्रो किया है तो वीट अगर ग्रो करोगे तो आपको रुपीस ट्वेंटी फाइव पर डे मिलेगा। और आप अगर राइस ग्रो करोगे तो आपको रुपीस ट्वेंटी सेवन मिलेंगे पर डे के। तो वेजेस क्रॉप से क्रॉप पे अलग अलग थे। अब इस चैप्टर में एक स्टोरी हमें बताई गई है जिसमें दला एक लैंडलेस लेबर था जो एक लैंड पे काम करता था। इसको एक दिन में thirty five to forty rupees मिलते थे काम करने के लिए। लेकिन जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने डिसाइड किया हुआ था रुपीस सिक्सटी मिलने चाहिए। लेकिन इसको थर्टी फाइव टू फोर्टी मिलते थे। ऐसा क्यों था? क्योंकि पालमपुर में बहुत सारे फार्मर्स लैंडलेस थे। उनके पास लैंड ही नहीं था काम करने के लिए। तो बहुत ज़्यादा डिमांड थी, बहुत ज़्यादा लोग थे काम करने के लिए। अगर कोई काम करने के लिए मना कर देता था तो उसकी जगह पर दूसरा हमेशा रेडी होता था। इसलिए वहाँ पे जो फार्मर्स हैं, उनको वेजेस कम दिए जाते थे।
अब हम पढ़ेंगे the capital needed in farming. अब फार्मिंग करने के लिए, खेती करने के लिए हमें कुछ तो पैसा चाहिए। अब कैपिटल क्या होता है? कैपिटल मतलब जो भी सामान, जो भी पैसा हम लगाते हैं किसी भी काम को शुरू करने से पहले। जैसे हमें खेती करनी है तो खेती करने से पहले उसका सामान, उसके इक्विपमेंट, हम सिंचाई किससे करेंगे, इरिगेशन, सारी टेक्निक्स को लेने के लिए हमें कैपिटल चाहिए होता है, उसको हम कैपिटल बोलते हैं। तो वो हमें कैसे चाहिए होगा फार्मिंग के लिए? फर्स्ट है the small farmers borrow money from large farmers, traders and money lender. जो छोटे फार्मर्स थे, छोटे किसान थे, अब उनको पैसा चाहिए होगा सीड्स खरीदने के लिए, फर्टिलाइजर, मैन्योर खरीदने के लिए, तो वो क्या करते थे, लार्ज फार्मर, ट्रेडर और मनी लेंडर से पैसे उधार ले लेते थे। उधार का मतलब है बोरो, पैसे उधार ले लेते थे कि हमें इतने टाइम तक के लिए पैसे दे दो और जब हमारी फसल अच्छी ग्रो हो जाएगी तब हम वो अमाउंट रिटर्न कर देते थे। अब जब हम बोरो करते हैं तो उस पर हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट देना होता था। अब जो rate of interest on loan is high, अब जो लोन वो लेते थे लार्ज फार्मर से, ट्रेडर से, उस पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें देना पड़ता था वो बहुत हाई होता था। तो हमें जब भी पैसा हम लेते थे तो वो हमें इंटरेस्ट के साथ वापस देना पड़ता था। नेक्स्ट है medium and large farmers have their own saving. जो मीडियम और लार्ज फार्मर्स थे, जो मिडल और बड़े किसान थे, उनके पास उनकी खुद की सेविंग्स होती थी। उनके पास इतना पैसा होता था कि वो जो बेसिक चीजें चाहिए होती है जैसे सीड्स, मैन्योर, फर्टिलाइजर, मशीनरी, वो सब अपने पैसों से खरीद लेते थे। उनको कहीं से भी अमाउंट बोरो करने की जरूरत नहीं पड़ती थी। Sale of surplus farm product. अब सरप्लस का मतलब क्या होता है, हम इसमें पढ़ेंगे। सरप्लस मतलब जो एक्स्ट्रा है, जितनी हमें जरूरत है उससे जब एक्स्ट्रा प्रोडक्ट बन जाता है, एक्स्ट्रा फार्मिंग से हमारी जो प्रोडक्ट बनता है उनकी हम सेल कैसे करते हैं। अब जो स्मॉल फार्मर्स है, छोटे किसान हैं, वो तो उतना ही उगा पाते हैं, उतना ही खेती कर पाते हैं जितना उनकी फैमिली में यूज हो जाता है। तो small farmer have no surplus product, तो उनके पास कोई भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होता ही नहीं था। प्रोडक्ट आप मान लो वीट, कि हम वीट की बात कर रहे हैं, तो उनके पास वो उतना ही वीट उगा पाते थे जितना वो खुद को और अपनी फैमिलीज को दे सकते, उससे ज्यादा वो ग्रो ही नहीं कर पाते थे। तो इसलिए स्मॉल फार्मर के पास कोई भी सरप्लस प्रोडक्ट नहीं होता था। नेक्स्ट है medium and large farmer supply surplus product to the market. अब जो मीडियम और लार्ज फार्मर्स थे, जो छोटे किसान थे और मीडियम किसान थे और जो बड़े किसान थे वो क्या करते थे, सप्लाई कर देते थे, बेच देते थे जो उनका प्रोडक्ट बच जाता था अपने यूज करने के बाद मार्केट में। ठीक है, तो जैसे मान लो उन्होंने बहुत सारे वीट्स ग्रो किए, मान लो उन्होंने इतना पार्ट वीट का ग्रो किया जिसमें से इतना पार्ट उनकी फैमिली ने यूज किया, तो बचा हुआ इतना पार्ट, इतना वो पार्ट वो क्या कर देते थे, सेल कर देते थे मार्केट में, और उससे जो उन्हें रुपीस अमाउंट मिलता था वो सेव कर लेते थे, और ये सेविंग वो यूज करते थे बाकी आगे की फार्मिंग के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है traders buy product and sell it to shopkeepers. अब जो प्रोडक्ट मीडियम और लार्ज फार्मर्स ट्रेडर्स को बेचते थे वो ट्रेडर्स शॉपकीपर्स को सेल कर देते थे टाउन एंड सिटीज में। इस तरीके से जो मीडियम और लार्ज फार्मर जो है अपने सरप्लस प्रोडक्ट को हम लोगों तक पहुँचा पाते हैं। इस वीडियो में अब हमने पढ़ा है कि फार्मिंग इन पालमपुर, कि पालमपुर में कैसे कैसे फार्मिंग होती है, उसके लिए क्या-क्या प्रोडक्ट चाहिए होते हैं और उनके क्या-क्या प्रोसेस होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में अब हम पढ़ेंगे नॉन फार्मिंग टेक्निक, कि फार्मिंग के अलावा अब और क्या काम पालमपुर में होता है और किस तरीके से वो काम होता है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अब हम स्टार्ट करेंगे non farm activities in Palampur. तब तक के लिए good luck and keep learning.